2017 में युवाओं ने भले ही अखलिश का साथ ना दिया हो और पार्टी को करारी शिकस्त चेलनी पड़ी हो लेकिन एक बार फिर से सभा अपने वोट बैंक को सहिशने का प्रयास कर रही है 31 जुलाई तक 24 अब्यान में 1 करोड 28 लाग सदस्य चुड़े हैं इनमें 65,50 से ज़ाद यवाओं की संख्या है पार्टी 2019 में होने वाले लोगसबा चुनाव की तैयारियों को देखते हुए सभी सदस्यों के मुबाइल पोन का डाटा बैंक तैयार करेगी बोट लेवल तक वो वर्कर्स का ब्योरा पार्टी ऑफिस के आईटी सेल में हर वक्त तैयार बलेगा माना जा रहा है कि पार्टी खोई हुए जनाधार को वापस पाने के लिए यूथ एजेंडे पर काम कर रही है हर वर्ग से हर धर्म से और समाज की हर तबके से जुड़े साथ ही महिलाएं बड़ी मात्रा में जुड़ी हैं और जो मैं कहूँ हमारे अग्रज हमारे बड़े हैं समाजवादी पार्टी के पुराने स्थम रहे हैं हर डिस्ट्रिक्ट में उन्होंने बहुत बढ़ चड़कर इस सक्रेटा से इस सदस्ता अभ्यान को एक दिशा दी कहूँगी कि सभी उम्रों और सभी वर्ग के लोग हमलों के साथ हैं मुलाहिम सिंग्य यादव के सपा के अद्यक्षपत से हटने हैं अकलेश यादव के सपा का द्यक्ष बनने के बाद ये पहला मेंबर्शिप केम्पेंग है बताया जा रहा है कि इस केम्पेंग के साथ अकलेश यादव पार्टी पर ना सिर्फ अपनी पकड़ मजबूत करने जा रही हैं बलकि उसका कलेवर भी बदल देंगे पार्टी के मेंबर्शिप केम्पेंग में 14 लाग से जाता यवाओं ने आनलाइन प्राथ में की सदस्ता ली है ये पहली बार है जब इतनी बड़ी संख्या में यवाओं ने आनलाइन मेंबर्शिप ली है लेकिन बापजूद बीजेपी का मांगना है कि अब यवाओं का समाजवादी पायटी से मोबंग भोचका है लेहाजा सदस्ता अभ्यान से कुछ नहीं होने वाला अगर मंतरी की बात है यवाओं का साथ 2014 से लेकर 2017 तक अकलेश से छूपता रहा है लेकिन अब पायटी और अकलेश दोनों अपने पुराने फॉर्मूले पर काम करते नजर आ रहे हैं अब ये फॉर्मूला पायटी के लिए कितना पायदेमंद सावित होगा ये देखना होगा अनामिका सिंग के साथ वीरो रिपोर्ट एपियन लटनाव